आज का आजाद सिपाही अखबार आपने पढ़ा क्या? पढ़ते रहिए अपना लोकप्रिय दैनिक अखबार आजाद सिपाही।
नमस्कार, आप देख रहे हैं आजाद सिपाही और मैं हूं मनीष सिंह। बात करेंगे बिहार की। तेजस्वी यादव ने राघोपुर विधानसभा सीट से नामांकन दाखिल किया। बिहार विधानसभा चुनाव 2020 को लेकर नेता प्रतिपक्ष और महागठबंधन की ओर से मुख्यमंत्री पद के दावेदार तेजस्वी प्रसाद यादव ने हाजीपुर के राघोपुर विधानसभा सीट से नामांकन दाखिल किया। सुबह 11 बजे घर से नामांकन दाखिल करने से पहले उन्होंने अपनी मां और प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी से आशीर्वाद लिया। इस दौरान लालू प्रसाद यादव की तस्वीर हाथों में लिए राबड़ी देवी भावुक हो उठी। घर से नामांकन के लिए बेटे के निकलने से पहले मीडिया से मुखातिब बिहार की पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी ने लालू यादव से जुड़े सवाल पर कहा कि आज परिवार, पार्टी और पूरा बिहार लालू जी को मिस कर रहा है। बेटे को आशीर्वाद देते हुए उन्होंने कहा कि जनता ने आशीर्वाद दे दिया है, माता-पिता, भाई-बहन, पार्टी के लोगों का आशीर्वाद उनके साथ है, बिहार की जनता का आशीर्वाद भी उनके साथ है। तेजस्वी मुख्यमंत्री जरूर बनेंगे। इस दौरान मां राबड़ी देवी ने दही खिलाकर बेटे को विदा किया। तेजस्वी यादव ने कहा कि मैंने सौगंध ली है कि बिहार के हित में सदा कार्य करता रहूंगा। हर बिहारवासी को जब तक उनका हर अधिकार नहीं दिला देता, चैन से बैठने वाला नहीं हूं। इस सौगंध को पूरा करने के क्रम में आज नामांकन करने जा रहा हूं। परिवर्तन के इस शंखनाद में आपके स्नेह, समर्थन और आशीर्वाद का आकांक्षी हूं। अब बात शरद यादव की। शरद यादव की बेटी सुभाषिनी राज कांग्रेस में शामिल हो चुकी हैं। मधेपुरा से हो सकती हैं उम्मीदवार। कभी जनता दल यूनाइटेड के राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे और अब लोकतांत्रिक जनता दल के कर्ताधर्ता शरद यादव की बेटी सुभाषिनी राज और लोक जनशक्ति पार्टी के महासचिव काली प्रसाद पांडे बुधवार को कांग्रेस में शामिल हो गए। दिल्ली स्थित कांग्रेस मुख्यालय में वरिष्ठ नेताओं की मौजूदगी में उनकी ज्वाइनिंग हुई। सुभाषिनी बिहार के मधेपुरा जिले की बिहारीगंज सीट से कांग्रेस की उम्मीदवार हो सकती हैं, जबकि पांडे पहले ही बिहार के कुचायकोट निर्वाचन क्षेत्र से कांग्रेस के उम्मीदवार के रूप में अपना नामांकन दाखिल कर चुके हैं। केंद्रीय मंत्री के कश्मीरी आतंकी वाले बयान पर बिहार में उबाल, राजद नेता ने कहा माफी मांगे भाजपा। बिहार विधानसभा चुनाव को लेकर चुनावी जनसभा में बिहार में कश्मीरी आतंकी के पनाह वाले मोदी सरकार के मंत्री के बयान पर सियासी बवाल मच गया है। राजद ने केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय के उस बयान पर कड़ी प्रतिक्रिया व्यक्त की है, जिसमें बिहार में महागठबंधन सरकार बनने के बाद कश्मीर के आतंकियों के बिहार में शरण लेने की बात कही गई थी। राजद प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी ने कहा कि केंद्रीय गृह राज्य मंत्री के इस बयान से साफ है कि एनडीए ने चुनाव से पहले ही हार मान ली है। आरोप लगाया कि श्री राय गृह युद्ध कराना चाह रहे हैं, केंद्र से कश्मीर संभल नहीं रहा और अब वे बिहार की जनता को आतंकी बता रहे हैं।
भाजपा को इस बयान के लिए माफी मांगनी चाहिए। अब बात कन्हैया कुमार की। कन्हैया कुमार ने कहा कि विपक्ष एनडीए के एजेंडे पर प्रतिक्रिया देने के बजाय अपना एजेंडा तय करे। बिहार में राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन एनडीए पर चुटकी लेते हुए जेएनयू छात्र संघ के पूर्व अध्यक्ष एवं सीपीआई नेता कन्हैया कुमार ने कहा कि दुर्भाग्य से राज्य में पंद्रह वर्ष कन्हैया कुमार ने कहा कि दुर्भाग्य से राज्य में पंद्रह वर्ष पहले जो मुद्दे प्रासंगिक थे, वे मुद्दे आज भी बने हुए हैं। सत्तारूढ़ गठबंधन हेडलाइन मैनेजमेंट कर जनता के असली मुद्दे और बुनियादी सवालों से ध्यान बांटने में लगा हुआ है। उन्होंने कहा कि आज सत्ता पक्ष एजेंडा तय कर रहा है और विपक्ष उस पर प्रतिक्रिया दे रहा है और बिहार चुनाव में भी यही चल रहा है। उन्होंने कहा कि विपक्ष को अपना एजेंडा तय करना होगा। सीपीआई राज्य विधानसभा चुनाव में विपक्षी राजद नीत महागठबंधन का हिस्सा है। सीपीआई राज्य में सीटों के बंटवारे के तहत छह सीटों पर चुनाव लड़ रही है। कन्हैया कुमार ने 2019 का लोकसभा चुनाव बेगूसराय से लड़ा था, हालांकि वे भाजपा नेता गिरिराज सिंह से हार गए थे। कन्हैया कुमार फिलहाल विधानसभा चुनाव नहीं लड़ रहे हैं। उनका नाम सीपीआई के स्टार प्रचारकों की सूची में शामिल है और इन दिनों वे प्रचार अभियान के तहत बिहार आए हुए हैं। अब बात बाहुबली अनंत सिंह और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की। बाहुबली अनंत सिंह के गढ़ मोकामा में गरजेंगे सीएम नीतीश, कहा पूरा बिहार मेरा परिवार। बिहार में आज चुनावी रैलियों का दिन है। आज मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भी अपने एक्चुअल चुनाव प्रचार की शुरुआत बांका के अमरपुर से करेंगे। बिहार में आज चुनावी रैलियों का दिन है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भी अपने एक्चुअल चुनाव प्रचार की शुरुआत बांका के अमरपुर से की है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की आज अंतिम सभा बाहुबली विधायक अनंत सिंह के गढ़ मोकामा में है। चुनाव प्रचार के दौरान जनता दल यूनाइटेड के प्रदेश कार्यकारी अध्यक्ष अशोक चौधरी भी उनके साथ हैं। वे एक सभा में 40 मिनट का समय दे रहे हैं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने अपनी जनसभाओं में कहा है कि राज्य की आठ से दस पंचायतों पर पशु अस्पताल खुलेंगे, पशुओं का इलाज मुफ्त में होगा। उन्होंने कहा कि कुछ लोगों को सेवा नहीं मेवा से मतलब होता है, ऐसे लोगों से बचने की ज़रूरत है। वे अमरपुर के सिहुड़ी मोड़ मैदान में अमरपुर विधानसभा क्षेत्र के जदयू उम्मीदवार जयंत राज के समर्थन में सभा को संबोधित कर रहे थे। अभी के लिए इतना ही। आगे की न्यूज़ अपडेट्स को जानने के लिए देखते रहिए आज़ाद सिपाही।